Hello friends, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के हम इस वीडियो में Nagamandala के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। Nagamandala जो कि Girish Karnad के द्वारा लिखी गई one of the best novels में से एक है, तो इसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए बिना देर किए हुए शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, जो Nagamandala लिखी गई है वह बेसिकली कन्नड़ लैंग्वेज में लिखी गई है। कन्नड़ लैंग्वेज में Girish Karnad जो थे वह कन्नड़ लैंग्वेज के राइटर थे, तो उन्होंने ही Nagamandala को लिखा था कन्नड़ लैंग्वेज में। लेकिन यह लिखने के बाद, पब्लिश होने के बाद इतनी फेमस हो गई थी पूरे इंडिया में कि इसके कई वेरिएंट्स मार्केट में अवेलेबल होने लगे। कई प्रकार के लैंग्वेज में यह पब्लिश होने लगी थी और इस प्रकार से यह पूरे इंडिया में फेमस हो गई थी। तो चलिए बढ़ते हैं इसके स्टोरी की तरफ, देखते हैं कि क्या क्या है इस स्टोरी में। तो शुरुआत करते हैं इसके कैरेक्टर्स से। इसके कैरेक्टर्स में पहला नाम आता है रानी का। रानी जो कि एक बहुत ही सुंदर लड़की रहती है, वह अपने माता-पिता की इकलौती संतान होती है। वह रानी जो है वह शक्ल से और दिल से हर तरह से काफ़ी सुंदर होती है वह। इसके बाद आते हैं दूसरे नंबर के कैरेक्टर्स की। तो दूसरा नंबर का कैरेक्टर्स है अप्पन्ना। अप्पन्ना जो कि रानी का हस्बैंड होता है। रानी का हस्बैंड होता है क्योंकि रानी के माता-पिता चाहते हैं कि रानी की शादी ऐसी जगह पे हो जो लड़का अच्छा कमाता हो, अमीर हो। तो अप्पन्ना अमीर तो था बहुत, लेकिन वह रानी पर ज़रा भी ध्यान नहीं देता था। अब क्यों नहीं देता था, क्या करता था, ये हम नेक्स्ट में आगे मतलब आगे बढ़ करके जानेंगे। तो अप्पन्ना जो था वह रानी का हस्बैंड था। तीसरा नंबर का कैरेक्टर्स है कुरुधावा। कुरुधावा जो थी वह अप्पन्ना की मदर की, मतलब अप्पन्ना के माँ की दोस्त थी। अप्पन्ना के माँ की दोस्त थी। अप्पन्ना के माता-पिता नहीं थे, गुजर गए थे। तो अप्पन्ना के माँ की दोस्त थी कुरुधावा। वह अप्पन्ना को भी अपने बेटे की तरह ही प्यार करती थी। आगे जानेंगे कि इनका रोल क्या है इस नॉवेल्स में। इसके बाद का कैरेक्टर्स आता है कपन्ना। कपन्ना अप्पन्ना दोनों नेम सेम ही लग रहे हैं, तो ज़्यादा कंफ्यूज मत हो जाइएगा। रानी के हस्बैंड का नाम था अप्पन्ना और जो कुरुधावा की, कुरुधावा के जो बेटे थे उनका नाम था कपन्ना। तो कपन्ना कौन था? वह कुरुधावा का बेटा था।
तो दोस्तों आप तक आप सब यह समझ गए। और हाँ, एक बात मैं और बताना चाहता हूँ कुरुधावा के बारे में कि वह एक अंधी औरत थी। कुरुधावा आंखों से देख नहीं सकती थी, वह बचपन से ही अंधी थी। तो ज़्यादा नहीं, बस चार कैरेक्टर्स ही हैं इसमें। रानी, अपन्ना जो कि रानी का हस्बैंड होता है, कुरुधावा जो कि अपन्ना के माँ की दोस्त होती है, और कपन्ना, कपन्ना जो है वह कुरुधावा का अपना बेटा होता है। तो बढ़ते हैं अब इसकी स्टोरी की तरफ। तो स्टोरी शुरू करते हैं हम रानी से। रानी इस स्टोरी के one of the most important characters है। रानी अपनी माँ और पिता की इतनी लाडली बेटी होती है कि रानी की शादी होने के बाद भी वह अपने माता पिता के साथ ही रहती है, क्योंकि रानी की उम्र कम थी जब उसकी शादी हुई थी अपर्णा से, तो इसीलिए वह अपने घर में भी रहती थी। लेकिन उम्र हो जाने के बाद वह अपने पति अपर्णा के साथ रहने लगी। रानी के माता पिता ने यह सोचकर उसकी शादी अपर्णा से की थी कि अपर्णा बहुत अमीर था और जब तक उसके माँ पिताजी मरे नहीं थे, मतलब अपर्णा के माता पिता जिंदा थे, तब तक अपर्णा एक बहुत ही अच्छा लड़का था। यह बात कुरुधावा भी अच्छे से जानती थी। लेकिन अपर्णा के माता पिता के मर जाने के बाद वह कोंकुबाइन का आदि हो गया। कोंकुबाइन यानी जिसे हम वेश्या कहते हैं, तो वेश्याओं का वह आदि हो गया था। इसीलिए वह अपने पत्नी मतलब रानी की तरफ कभी भी ध्यान नहीं देता था। वह केवल पूरे दिन में एक बार आता था, केवल दोपहर के टाइम आता था, भोजन करता था और रानी को उसी घर में कैद कर करके वह पुनः वेश्याओं के साथ चला जाता था। रानी बहुत डिप्रेस्ड रहने लगी, चिंतित रहने लगी। वह हमेशा ख्यालों की दुनिया में खोई रहती थी, क्योंकि उसे भी कुछ, उसके भी कुछ सपने थे जिसे वह पूरा करना चाहती थी। लेकिन अपर्णा कभी भी उसके लिए जरा भी चिंता नहीं करता था। रानी कैसी है, क्या कर रही है, किस हाल में है, उसे इस बात से कोई भी फर्क नहीं था। बस वह एक टाइम एक टाइम दिन में कभी भी आता था और भोजन करके चला जाता था वापस। रानी ने उससे कई बार बात करने की भी कोशिश की, लेकिन अपर्णा कभी भी उसे अच्छी तरह से रिस्पेक्ट नहीं दिया, कभी भी उससे अच्छे से बात नहीं किया। तो एक दिन हुआ क्या कि अपर्णा के जो पड़ोसी थे, पड़ोसी में वही जो जिसका नाम मैंने बता दिया कुरुधावा थे, वह आई रानी के पास। रानी के पास खुद से नहीं आई, वह हमेशा अपने बेटे के पीठ पर बैठी रहती थी और उसका बेटा जो कपन्ना नाम है, तो कपन्ना ही उसे हर जगह ले जाया करता था।
तो कपन्ना अपनी माँ को लेकर के आया रानी के पास। बाहर से गेट लगा हुआ था, रानी अकेले घर में रो रही थी या चिंतित थी, आप जो भी कह सकते हैं इसे। तो रानी ने अपनी सारी बात, सारी दिल की बात कुरुधावा को बता दी कि उसके लाइफ में क्या चल रहा है, वह कितनी डिप्रेस्ड है, हमेशा अपन्ना उसके साथ कभी नहीं रहता है। ये सारी बातें रानी ने कुरुधावा को बता दी। कुरुधावा भी बहुत चिंतित थी, क्योंकि जब तक अपन्ना के माता पिता जीवित थे, अपन्ना एक बहुत ही अच्छा लड़का था, वह संस्कारी भी था और कभी भी गलत काम में नहीं जाता था। लेकिन वर्तमान समय में जो उसकी हालत थी, वह कोंकुबाइन का जो आदि हो चुका था, वेश्याओं का आदि हो चुका था और अपनी बीवी की तरफ जरा भी ध्यान नहीं देता था, इसलिए कुरुधावा भी बहुत चिंतित हो गई। तो उसने रानी को एक उपाय बताया। उपाय यह था कि उपाय यह था कि कुरुधावा एक उसे, जिसे हम जड़ी बूटी कह सकते हैं, तो कुरुधावा ने रानी को एक जड़ी बूटी दी, जड़ी बूटी दी और रानी से कहा कि जब भी अपना आए घर में भोजन करने के लिए दिन में एक बार, तो इसे भोजन में मिला देना, भोजन में मिला करके उसे खिला देना, जिससे अगर जो भी यह खाएगा वह तुम्हारे प्यार में पड़ जाएगा और फिर वह तुम्हें छोड़कर जाने की कभी गलती से भी नहीं सोचेगा। तो कुरुधावा ने एक छोटा सा टुकड़ा, उस जड़ी बूटी की एक छोटा सा टुकड़ा रानी को दे दिया। रानी भी थोड़ी खुश हुई कि कम से कम इसी बहाने से उसका पति उसे वापस मिल जाए शायद। तो उसने क्या किया कि शुरुआत में, सबसे शुरू में उसने सब्जी में सब्जी बनाई थी रानी, तो सब्जी में ही उस जड़ी बूटी को मिला दी थी। अपना आया और उसी जड़ी बूटी मिली हुई सब्जी को खाने लगा। इसके बाद खा खाना खाने के कुछ देर बाद ही अपना जब जा रहा था गेट लॉक करके, तो उसी समय वह बेहोश हो गया और गिर गया। रानी को कोई उपाय नहीं सूझ रहा था कि वह क्या करे क्या ना करे। वह हड़बड़ा गई थी पूरा। जैसे तैसे अपन्ना को होश में लाई और वह मन ही मन सोचने लगी कि भले ही अपन्ना उसकी तरफ ध्यान नहीं देता है, लेकिन कम से कम रानी के सुहाग का प्रतीक तो है, कम से कम यह कहने को तो है कि अपन्ना मेरा हस्बैंड है, बस यही काफ़ी है मेरे लिए। वह इतनी डर गई थी कि वह सोच भी नहीं सकती, वह सोच रही थी कि अगर शायद कुछ हो जाता, मेरे पति को कुछ हो जाता तो फिर मेरा क्या होता।
इससे अच्छा है कि जैसा चल रहा है जीवन में वैसा ही चलने दे। इसके बाद इसके अगले दिन कुरुधावा फिर आती है यह सोचने के लिए, यह जानने के लिए कि शायद वह लव रूट काम किया या नहीं। लव रूट यानी वही दोस्तों जड़ी बूटी। तो वह यह जानने के लिए रानी के पास आई थी कि क्या जड़ी बूटी वह अपना काम किया कि नहीं। तो रानी रानी के कही गई बातों से वह समझ गई, कुरुधावा समझ गई कि यह जो जड़ी बूटी थी इसने अपना प्रभाव नहीं दिखाया। इसके बाद कुरुधावा ने एक बड़ी वाली जड़ी बूटी उसी की बड़ी बड़े साइज का टुकड़ा रानी को दिया और इसे बोला कि यह इससे यह ज़रूर काम करेगा। तो क्या हुआ कि उस दिन रानी जो थी उसने दूध में, एक गिलास दूध में उस जड़ी बूटी को मिक्स कर दिया। एक गिलास दूध में उस जड़ी बूटी को मिक्स कर दिया। जैसे ही रानी ने उस जड़ी बूटी को दूध में मिलाया, दूध का कलर जो था एक बिल्कुल खून की तरह लाल हो चुका था, बिल्कुल खून की तरह लाल हो चुका था। यह देखकर रानी बिल्कुल डर गई। वह जानती थी, वह सोच रही थी कि कुरुधावा भले ही अंधी है लेकिन उसका पति तो अंधा नहीं है। क्या वह इस लाल रंग से मिले हुए दूध को थोड़ी ना पिएगा? इसीलिए जैसे ही अपर्णा आया उससे पहले ही रानी ने वह सारा दूध चींटी के टिल्ले पर, यानी चींटी के जो बनाया हुआ टिल्ला रहता है उस पर सारा दूध उड़ेल दिया, फेंक दिया। और वह अपर्णा को मतलब पीने के लिए वह दूध नहीं दी। अपर्णा आया, खाना खाया और फिर से बाहर से लॉक लगा करके रानी को छोड़ करके चला गया। लेकिन जो चींटी के टीले पर दूध फेंकी थी रानी, उस टीले में एक सांप भी रहता था, जिसे हम नागा कह सकते हैं। तो एक सांप नागा भी रहता था, उसने उस जड़ी बूटी मिले हुए दूध को पी लिया था। क्योंकि वह एक ऐसी औषधि थी, ऐसी जड़ी बूटी थी कि जो कोई भी पिएगा वह रानी के प्यार में पड़ जाएगा, पूरा पूरी तरह से पड़ जाएगा। हुआ भी यही, नागा भी पूरी तरह से रानी के प्यार में पड़ गया। रान जो नागा था वह इच्छाधारी था। इच्छाधारी मतलब किसी भी प्रकार का कोई भी रूप वह ले सकता था, चाहे वह आदमी का हो, जानवर का हो या किसी प्रकार का भी कोई रूप हो, तो वह उसे ले सकता था, उस रूप में आ सकता था। अब नागा करता क्या था कि वह हमेशा अपर्णा का रूप लेता था और रानी से मिलने आ जाया करता था।
चूँकि अपन्ना दिन में आता था और भोजन करके चला जाता था, तो नागा भी अपन्ना का रूप लेकर के अब रात में आने लगा था। अपन्ना का रूप लेकर के नागा रात में आने लगा था और रानी से काफ़ी फ्रैंक होकर के बात करता था, फ्रैंकली बात करता था। रानी भी बहुत सोचती थी कि आखिर अपन्ना दिन में मेरे साथ ऐसा व्यवहार करता है और रात में आकर के अचानक इतना चेंज कैसे हो जाता है। अपन्ना जो अपन्ना था वह एक कुत्ता रखे हुए था, डॉग। एक डॉग को उसने पालतू बनाया हुआ था। तो एक बार क्या हुआ कि रात में नागा खिड़की के अंदर से, खिड़की से होकर के रानी के घर में प्रवेश कर रहा था। तो वह जो डॉग था और नागा, वह दोनों में इतनी ज़बरदस्त लड़ाई हो गई कि नागा भी बहुत बुरी तरह से घायल हो गया। डॉग और जो स्नेक नागा था, इन दोनों के बीच की लड़ाई में नागा बुरी तरह से घायल हो गया, लेकिन अंत में नागा ने उस कुत्ते को काट लिया था और वह डॉग मर गया था। उसी दिन फिर वह नागा आया रानी के पास, अपना अपन्ना का रूप धारण किया, लेकिन अपन्ना का रूप लिया, लेकिन फिर भी उसके शरीर पर कुत्ते के काटने का जख्म था, निशान था। रानी उसे लगे हुए जख्म पर मलहम लगा दी और धीरे धीरे वह नागा ठीक भी हो गया था। लेकिन रानी को उसी दिन बहुत बहुत से डाउट हुए, क्योंकि जिस रात को अपन्ना आया था, मतलब नागा जो अपन्ना का रूप लेकर के आया था, उसी रात उसका कुत्ता भी मर गया था। तो इस प्रकार से छोटी छोटी सी संदेश अंदेशा रानी को होते रहता था। रानी हमेशा शक करती रहती थी कि कुछ ना कुछ गड़बड़ ज़रूर है, लेकिन उसे वह समझ में नहीं आता था और वह इसे नज़रअंदाज भी करने लगी थी। जब अपन्ना दोपहर को आता है तो वह कुत्ता को मरा हुआ देखता है। कुत्ते के शरीर में सांप के काटने के निशान थे। तो अपन्ना समझ गया कि यह ज़रूर सांप के काटने से मरा है, इसीलिए वह एक नेवला लेकर के आया। लेकिन रात में जब नागा फिर से रानी से मिलने आ रहा था तो नेवला और सांप में बहुत ही ज़बरदस्त फिर से लड़ाई हो गई, लेकिन नेवला फिर भी मारा गया उस लड़ाई में। नेवला भी नागा के द्वारा मर गया था, लेकिन नेवला इतनी बुरी तरह से उस नागा को जख्मी कर दिया था कि वह पंद्रह दिन तक, पंद्रह दिन तक कभी भी रानी से मिलने नाइट में नहीं आया, रात में नहीं आया।
तो दोस्तों ये तो हो गई उसके कुछ अंदरूनी बातें, अंदर की बातें जो कि नागा नेवला से लड़ा, नागा अपन्ना के पालतू डॉग से लड़ा। नागा पंद्रह दिनों तक रानी से मिलने नहीं आया। इसी बीच रानी प्रेग्नेंट हो जाती है और जो रानी का बच्चा होता है वह नागा जो कि अपन्ना का रूप लेकर के आता था, तो नागा और रानी का होता है। और जो अपन्ना था यह बात अच्छे से जानता था कि रानी का बच्चा उसका नहीं है। यह बात पूरे गांव में फैल गई। तो समाज के द्वारा यह निर्णय लिया गया, उस समाज के द्वारा यह निर्णय लिया गया कि रानी सांप के बिल में, उसी नागा के बिल में हाथ डालेगी। अगर रानी पवित्र होगी, झूठ नहीं बोलेगी, तो नागा उसे नहीं काटेगा, और अगर वह झूठ बोली तो नागा उसे काट दे काट देगा। क्योंकि वह उस गांव की यह प्रथा थी कि जो कोई भी झूठ बोलता है उसे नागा जरूर सजा देता है, और यह बात वास्तविक भी थी। रानी को अभी तक भी समझ में नहीं आया था कि क्या करे क्या ना करे। तो बाद में नागा खुद रानी के पास आकर के बोलता है, उसे सजेशन देता है कि डरने की कोई बात नहीं है, मैं सब संभाल लूँगा। समाज के द्वारा यह निर्णय लिया जाता है कि रानी को सांप के बिल में हाथ डालना होगा। तो रानी सांप के बिल में हाथ डालती है और नागा से कहती है, मतलब उस बिल में हाथ डाल करके कहती है कि मैंने अपने पूरे जीवन में कभी भी अपने पति, मतलब अपने पति अपन्ना और इस नागा के अलावा किसी को स्पर्श नहीं किया है, क्योंकि जब वह हाथ डाली थी तो नागा उसे स्पर्श हो गया था। तो इसी बहाने से यही शब्द बोलते ही रानी को नागा नहीं काटता है, क्योंकि यह बात वास्तविक थी, रानी झूठ बोल ही नहीं रही थी, क्योंकि वह नागा से केवल स्पर्श, नागा के स्पर्श में थी और केवल अपने पति के स्पर्श में थी, बाकी और किसी भी पराये पुरुष के स्पर्श में वह नहीं थी। इस प्रकार से रानी समाज में बदनाम होने से बच जाती है और वह पवित्र हो जाती है। लेकिन अपन्ना यह बात अच्छे से जानता था कि उसका बेटा उसका नहीं है, रानी का जो बेटा है वह उसका नहीं है, तो आखिर इसका क्या वजह है, वह इसकी निगरानी करने लगा। तो दोस्तों अब यह कहानी यहाँ पे एंडिंग की ओर आ जाती है, समाप्ति की ओर आ जाती है। तो इसका एंड कई प्रकार से होता है, कई सारे बुक में तीन प्रकार से इसकी एंडिंग दी हुई है, किसी में अलग प्रकार की एंडिंग लिखी है तो किसी में अलग प्रकार की। तो चलिए बताता हूँ इसके आगे की होता क्या है। जब रानी, जब अपन्ना को यह पता चलता है कि रानी भले ही पवित्र हो चुकी है समाज के, समाज में, लेकिन वास्तव में तो अपन्ना का बेटा था ही नहीं, रानी का जो बेटा था, रानी का जो बेटा था वह अपन्ना का था ही नहीं, वह नागा का था। तो अपन्ना इसी का ध्यान रखने लगा कि आखिर यह किसका बेटा है।
तो पहला इसके एंडिंग यह है कि रानी नागा को अपने बालों में हमेशा के लिए अमर कर देती है। वह नागा से कहती है कि तुम मेरे बालों में आ जाओ, बाल का रूप धारण करो और हमेशा के लिए, हमेशा के लिए अमर हो जाओ। ये तो हो गई पहली एंडिंग। और किसी और बुक्स में आपको यह भी देखने को मिल जाएगा कि नागा मतलब अपन्ना को यह पता चल जाता है कि यह सारा कारतूत उस नागा का ही है। तो अंत में अपन्ना उस नागा को मार देता है, नागा को मार देता है, लेकिन रानी फिर भी हर साल हर साल उसकी पुण्यतिथि मनाती है। और जब नागा का दाह संस्कार किया जाता है तो रानी अपने बेटे से ही नागा का दाह संस्कार करवाती है, क्योंकि वास्तव में नागा का बेटा ही था, वह नागा का ही बेटा था और नागा के ही कारण रानी के जीवन में खुशियाँ आई थी। नागा ही था जो उसे जीने का मकसद सिखाया था। तो इसी प्रकार से रानी हमेशा से हमेशा नागा को उसकी पुण्यतिथि पर उसके लिए उसकी पुण्यतिथि मतलब मनाती थी। ये तो गई दूसरी एंडिंग। और एक और इसकी एंडिंग पॉपुलर एंडिंग है। वैसे पॉपुलर तो ज़्यादा नहीं कहेंगे, पॉपुलर तो यही वाली थी जो मैंने बताया कि नागा को मार दिया जाता है और उसकी पत्नी रानी हमेशा उसकी पुण्यतिथि मनाती रहती है। तीसरी एंडिंग यह है कि नागा फिर कभी भी रानी से नहीं मिलता है उसके बाद से, और वह सेक्रीफाइस कर लेता है। भले ही नागा रानी से बहुत ही मतलब लव करता था, लेकिन वह और उसके पति अपन्ना के लिए वह अपने लव को सेक्रीफाइस कर देता है और उनका साथ छोड़ देता है, उन्हें अपने हाल पर छोड़ देता है। और इसके बाद अपन्ना भी अपनी वाइफ के साथ अच्छे से रहने लगता है, क्योंकि उसे भी यह रियलाइज़ हो जाता है कि यह सारी गलती उसी की थी, क्योंकि उसने ही रानी पर कभी भी ध्यान नहीं दिया था। तो दोस्तों, कैसी लगी यह आपकी स्टोरी मुझे ज़रूर बताइएगा, और मैंने जहाँ तक हो सके अच्छे से एक्सप्लेन करने का प्रयास किया है। उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।